हाँ जी, सबसे पहले हमारा, हम पहले आज ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करेंगे बेसिक चीज़ें समझने पे। हमारा है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, जिसके लिए अकाउंट्स के अंदर इसके जो इसके रूल्स एंड रेगुलेशन जो गवर्न करते हैं वो करते हैं sir A S seven, accounting standard सात। अब कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, हम जो आज अकाउंटिंग सीखेंगे बेसिकली ये अकाउंटिंग होगा। आप सभी ने कंस्ट्रक्शन का काम, कंस्ट्रक्शन वर्क देखा ही होगा। सर कंस्ट्रक्शन वर्क का मतलब जहां पे कुछ चीजों का काम, मैं सिंपल सिंपल लैंग्वेज में बता देता हूं, जहां पे हमारा मकान बनाने का काम होता है, हाउस बिल्डिंग होता है, जहां पे हमारा सर रोड बनाने का काम होता है, जहां पे सर हमारा फ्लाईओवर बनाने का काम होता है या ब्रिज बनाने का काम होता है, तो ये सारे के सारे हमारे कंस्ट्रक्शन वर्क के अंदर आ जाते हैं। मकान बनाना, रोड बनाना, फ्लाईओवर बनाना, तो ये किस में काउंट हो जाते हैं सर? कंस्ट्रक्शन वर्क में। और मैं घर का एक एग्जांपल ले लेता हूं। मेनली जो घर होगा, इस घर को अगर कोई बनाने के लिए आएगा तो हम जनरली इस घर को बनाने के लिए एक ऐसे व्यक्ति को चुनते हैं जो कि सब कुछ इस घर के अंदर हमारा ओके करके दे दे, सब कुछ हमारा ओके करके दे दे। और इस घर को जिसको बनवाना है उसका ऑनर ढूंढेगा ये चीज, ये पॉइंट कौन ढूंढेगा सर? उसका ऑनर ढूंढेगा, ऑनर, ऑनर ढूंढेगा कि भैया हमें क्या करना है, ये है ऑनर। और वो किसको ढूंढेगा? एक ठेकेदार को ढूंढेगा, ठेकेदार को ढूंढेगा। सर सिंपल शब्दों में ठेकेदार को थोड़ा सा अंग्रेजी नाम दे देते हैं कॉन्ट्रैक्टर। कॉन्ट्रैक्टर वो किसको ढूंढेगा सर? कॉन्ट्रैक्टर को। कॉन्ट्रैक्टर से क्या बातचीत होगी कि भैया तुम्हें हमारा मकान बनाना है, कितने दिन में बना के तैयार कर दोगे, क्या क्या विद मटेरियल बनाओगे या विदाउट मटेरियल बनाओगे, आ, लेबर कैसे काम करेगी, क्या क्या चीज़ें होंगी, वो सारी चीज़ें इनके बीच में डील हो जाता है, पहले ही कॉन्ट्रैक्ट भी हो जाता है इनके बीच में। तो ये कॉन्ट्रैक्टर हो गया। और इस मकान मालिक को भी एक अकाउंटिंग एडवांस नाम दे देता है। अब इसको ऑनर नहीं बोलेंगे, मालिक नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे कॉन्ट्रैक्टी।
तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए, सबसे पहले कोई भी कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए दो लोगों का होना बहुत जरूरी है। एक कौन, कॉन्ट्रैक्टी जो कि ठेका देगा, और एक कॉन्ट्रैक्टर जो कि ठेका लेगा। दो लोगों का होना बहुत बहुत जरूरी है। जब सर दो लोग आ जाएंगे, कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टी काम करने के लिए, फिर जाके हमारा मकान बनना क्या हो जाएगा सर, चालू हो जाएगा। और कैसे कैसे बनेगा, इनके बीच की डील की बात रहेगी। तो ये जो कॉन्ट्रैक्टर है ये अपनी अकाउंटिंग कैसे करे, अकाउंटिंग का मतलब सर ये अपना प्रॉफिट एंड लॉस कैसे बनाए, प्रॉफिट एंड लॉस कैसे बनाए अपना, तो कैसे प्रॉफिट एंड लॉस ये कॉन्ट्रैक्टर बनाएगा, वो चीजें देखने वाली बात है। हमें वही सीखना है कि ये कैसे बनाएगा प्रॉफिट एंड लॉस। अब मैं बहुत बेसिक सी चीज पूछता हूं, आप दिमाग में लेना, जैसे कि कॉन्ट्रैक्टर तो कॉन्ट्रैक्टी तो इसको सिर्फ पैसे देगा। अब इसके क्या होंगे मेन, कॉन्ट्रैक्टर का सबसे मेन खर्चा किसमें होता है? अगर हम पूरे के पूरे बिल्डर्स की बात करते हैं, कई बार हम बिल्डर भी बोलते हैं, तो मेन खर्चा होता है लेबर में, यानी मिस्त्री हो गया, लेबर हो गया, वो हो गया। फिर रॉ मटेरियल भी खरीद के लगाने वाले कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, तो रॉ मटेरियल का खर्चा हो गया। तो सिंपल पी एंड एल तो आपको जाना पहचाना पी एंड एल है आपके नॉर्मली। पी एंड एल की अगर बात करें तो आपके लिए तो जाना पहचाना है sir P and L. P and L तो ऐसे ही बनेगा, है ना। पी एंड एल इधर डेबिट इधर क्रेडिट हो जाएगा, तो इधर खर्चा हो जाएगा सर पी एंड एल के अंदर, और इधर क्या हो जाएगा सर, इनकम हो जाएगा। इनकम क्या होगा, जैसे जैसे हमें कॉन्ट्रैक्टी जो है वो बोलेगा भाई चल तेरा इतना काम डन हो गया, क्योंकि कितना काम हुआ है या नहीं हुआ है ये कौन तय करेगा, ये कॉन्ट्रैक्टर तय नहीं करेगा, ये बताएगा कौन, कॉन्ट्रैक्टरी। मान लो कॉन्ट्रैक्टर ने बोला भाई साहब काम खत्म, कॉन्ट्रैक्टी आएगा देखेगा नहीं भाई ये वाली फिनिशिंग पेंडिंग है, ये वाली फिनिशिंग पेंडिंग है, ये बोला था तो ये काम किया ही नहीं। तो काम को कौन ओके करेगा यहाँ पे, मालिक ओके करेगा। कॉन्ट्रैक्टर तो बोलेगा सब हो गया, ये ऐसे ही रहता है ऐसे ही रहता है, होता है भाग जाएंगे ऐसे। तो कॉन्ट्रैक्टी करेगा। और कॉन्ट्रैक्टी बहुत चालाक होता है, ये मालिक के पास डर होता है कहीं हमें ठेकेदार बेवकूफ ना बना दे, तो कॉन्ट्रैक्टी अपने पास एक व्यक्ति को लेके आता है जो कि इसका नॉलेज हो, क्योंकि मकान बनाने का नॉलेज ठेकेदार को तो है लेकिन बनवाने वाले को नॉलेज नहीं होता। तो ये एक ऐसे व्यक्ति को उठा के लेके आता है जिसको मकान की हर बातों का अच्छे से नॉलेज हो, उसे बोलते हैं हम आर्किटेक्ट। उसको क्या बोलेंगे हम सर, आर्किटेक्चर। आपने नाम सुना होगा। तो आर्किटेक्चर क्या होता है, उससे हर चीज पता होता है कि उसने कहीं इसके जीने को तो खराब नहीं कर दिया, दीवार का प्लस्तर तो खराब नहीं कर दिया, जो डिजाइन है ये डिजाइन तो गलत नहीं बना रहा, तो हर चीज का पता होता है। बदले में ये आर्किटेक्चर जो होता है उसको कॉन्ट्रैक्टी क्या देता है, बदले में पैसा कह लो या फिर फीस कह लो। अब कॉन्ट्रैक्टर क्या करेगा, बोलेगा मालिक को भैया काम पूरा हो गया। कॉन्ट्रैक्टी बोलेगा आर्किटेक्ट आ जा, बता दे इसने काम जो किया वो ठीक है या गलत है, ये ओके करेगा, फिर ये इसको ओके करेगा। मान लो हमने पाँच मंजिल बनाने का ठेका, या फिर मान लेते हैं चार मंजिल बनाने का ठेका ले लिया इसने। अब चार मंजिल बनाने का ठेका लिया, एक मंजिल बन गया। एक मंजिल बनने के बाद फर्स्ट फ्लोर बन गया। फर्स्ट फ्लोर बनने के बाद इसने आर्किटेक्चर को बुलाया और इसने बोला ओके। तो आप बताओ अगर फोर चार फ्लोर बनाने का मैंने इसको ठेका दे रखा है और एक मंजिल बनाया तो कितने परसेंट काम कंप्लीट हुआ? अगर पूरा ठेका मैंने मान लो दस लाख रुपए का दिया है फॉर एग्जाम्पल, तो कितने रुपए कंप्लीट, कितने परसेंट काम कंप्लीट हुआ है सर? 25% ही काम हुआ। तो एक तरीके से ठेकेदार जितना काम कंप्लीट करेगा उसी का तो उसको पैसा मिलेगा। ऐसा थोड़ी है काम कंप्लीट किया नहीं और पैसे देते जाएं, ऐसा नहीं होता। जितना काम कंप्लीट करेगा उतना ही पैसे देगा। तो यहां पे देखा जाए तो जो कॉन्ट्रैक्टी है जैसे ही 25%, तो इसके लिए जो सेल माना जाएगा, सेल क्या मानेगा, जितना काम इसने बोला ओके, जैसे ये काम बोलेगा ना ओके, इसको बोलेंगे हम वर्क सर्टिफाइड। क्या बोला जाएगा? वर्क सर्टिफाइड। तो एक नया शब्द आ गया क्या, वर्क। तो वर्क सर्टिफाइड का मतलब क्या हो गया, जितना काम कंप्लीट हो जाएगा। तो भैया जितना काम कंप्लीट होगा उसी के पैसे मिलेंगे। तो इसके एक तरीके से मैं सेल्स की बात करूं तो सेल क्या है हमारा, वर्क सर्टिफाइड। सेल क्या है हमारा सर, वर्क सर्टिफाइड। ये समझ में आ रही है बात आपको? सेल्स क्या है हमारा, वर्क सर्टिफाइड है। अब देखा जाए वर्क सर्टिफाइड हमारा सेल्स है। अब इसके बाद आगे देखा जाए तो हमारे खर्चे क्या होंगे सर, लेबर के खर्चे होंगे सर, किसके खर्चे होंगे सर, मटेरियल के खर्चे होंगे सर, मशीनरी वगैरह लगते हैं, लेंटर डलते हैं, तो आपने देखा होगा कि मशीनरी आती है ना बड़ी बड़ी, इक्विपमेंट लगते हैं उनके पास, लेबर के पास बहुत सारे इक्विपमेंट होते हैं जिससे काम करते हैं, वो सारा का सारा खर्चा होगा। ऐसे करने के बाद हम क्या निकाल लेंगे इधर प्रॉफिट, जिसको हम बस यही सीखना है हमें इस चैप्टर का कोर थीम देखो तो, ठीक है ना। क्या सीखेंगे हम कोर थीम में, एक क्या निकालने वाले हैं सर, एक प्रॉफिट एंड लॉस बनाने वाले हैं। सिर्फ हम क्या बनाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस। तो एक बार इसको देखो, इस... नहीं पॉज नहीं हुआ, मैंने बताया यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या क्या वर्ड सीखा आपने, कॉन्ट्रैक्टर कौन होता है, कॉन्ट्रैक्टी कौन होता है, वर्क सर्टिफाइड क्या होता है, ये आपने सीखा। क्या सीखा, वर्क सर्टिफाइड। वर्क सर्टिफाइड क्या होता है, एक तरीके से सेल्स ही होता है बस इसके अंदर। और जो ये अकाउंट बनाएगा उसी को बोलेंगे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, उसको क्या बोलेंगे हम? कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। तो बेसिक सा है, क्वेश्चन 19 नंबर का आएगा, सिंपल पी एंड एल बनाना, आपको एक कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाना पड़ेगा। इसके अंदर कुछ कुछ बेसिक बेसिक पॉइंट्स और एड ऑन होने हैं, कुछ कुछ बेसिक बेसिक पॉइंट्स और एड ऑन होना है। यानी सर अगर मैं चैप्टर की बात करूं कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट की, तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में कौन कौन से अकाउंट बनने हैं इस चैप्टर में? एक तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट तो बनेगा ही बनेगा। सर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट क्या होता है? ये प्योरली होता है हमारा profit and loss, profit and loss के जैसा ही है मान के चलो। दूसरा एक आपको इसमें कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट बनाना है। तीसरा इसके अंदर आपको एक कॉन्ट्रैक्ट कह लो या फिर बैलेंस शीट कह लो, बैलेंस शीट बनाना सीखना है। तो ये तीन चीजें जब आप इसमें सीख जाओगे, और कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट हो सकता है मे बी आपको वन ईयर का भी हो और मे बी पॉसिबल है एक से ज्यादा साल का भी हो, more than one year, more than one year, ठीक है ना। इस तरीके से हमारा ये पूरा का पूरा हो सकता है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। तो हम एक एक करके अकाउंट बनाना सीखेंगे। पहले हम धीरे धीरे सीखेंगे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, फिर आएंगे कॉन्ट्रैक्टी पे, और फिर फाइनल बैलेंस शीट पे आएंगे, या कॉन्ट्रैक्टी बैलेंस शीट एक ही साथ हो जाना है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो चलिए सर हम आगे बढ़ते हैं। यानी सर पहले हम फॉर्मेट सीख लें बेसिक, और कुछ बातें और भी हम मैं साथ के साथ ही डिस्कस करता जाऊंगा। पहले हम बेसिक बेसिक सब फॉर्मेट सीख लें। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में ना एक सबसे बड़ा पंगा पता है क्या है? आप एक चीज नोटिस करोगे जब काम कराओगे ना, तो जो ठेकेदार होता है उनको एक डर सताता है, कहीं मालिक हमारे पैसे ना दे। इस चक्कर के अंदर ना वो काम ढंग से नहीं करता, और मालिक को ये डर सताता है कहीं हमारे काम पैसे ले ले और काम करे ना और भाग जाए। तो जो दोनों का डर है ना, इस चक्कर में काम खराब होता है। और बात भी सही है भाई, आपने अगर 10 लाख का कॉन्ट्रैक्ट दिया, अगर ठेकेदार को 10 लाख का कॉन्ट्रैक्ट दिया, वो रफू चक्कर हो गया, मैं आ रहा हूं, कल आऊंगा, परसों आऊंगा, आपके पैसे डूब गए, तो आप तो डरे हुए हो मालिक। और ठेकेदार सोच रहा है यार मैंने इसका काम 2 लाख का कर दिया, मालिक ने पैसा नहीं दिया, कल बोले मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं कहाँ से दूंगा लेबर की सैलरी वगैरह। तो दो दोनों पर्सन कंजर्वेटिव है कि हमारे पैसे डूब ना जाए।
इसलिए काम प्रॉपर तरीके से चलता नहीं है। और एट लास्ट में जब होता है ठेकेदार और मालिक का फाइनलाइजेशन होता है तो मालिक कुछ पैसे उसके रोकता ही रोकता है, और वो गलत नहीं रोकता है, जेन्युइन रोकता है, भाई तूने ये काम नहीं किया था, ये काम नहीं किया, तो तेरे को ये बोला था ये, क्योंकि ठेकेदार बोलता है ये चल जाएगा, हो जाएगा, और फिर ठेकेदार बोलेगा मेरे इतने पैसे दे दो, तो मालिक बोलेगा भाई तूने मेरा एक दीवार टेढ़ा कर दिया है, इसके पैसे मैं काटूँगा दो दस हजार रुपए। तो इस चक्कर में जो कॉन्ट्रैक्टर के हैं उसके पैसे डूबते ही डूबते हैं, क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर ऐसा करता है ना, एक कॉन्ट्रैक्ट लेके नहीं बैठता, दस बीस कॉन्ट्रैक्ट ले लेगा और किसी पे देखने ही नहीं जाएगा। दस कॉन्ट्रैक्ट बीस कॉन्ट्रैक्ट ले लेगा तो आप खुद सोचो कि सबके पास बैठ सकता है, क्योंकि एज अ कॉन्ट्रैक्टर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिसका ठेका लिया है उसने वहाँ पे डेली जाए, मिस्त्री को समझाए। मिस्त्री लेबर छोड़ देता है और मिस्त्री लेबर मन चाहे तरीके से काम करता है, कभी इधर सीमेंट फेंक रहा है, कभी क्या कर रहा है, वो खराब करते जा रहा है वो। अब इससे नुकसान किसका है सर? मालिक का नुकसान। मालिक को गुस्सा आता है और बोलता है मैं तो ठेकेदार का पैसा काटूँगा, ऐसा बंदा तू आ क्यों नहीं रहा। अब ठेकेदार एक मकान पे डिपेंड, तो बड़ी सारी इसमें दिक्कत है। तो हम ना उसके पैसे, तो ठेकेदार भी सोचता है यार जितने का मुझे कॉन्ट्रैक्ट मिला ये सारा पैसा तो प्रॉफिट मेरा हो ही नहीं सकता, इसके अंदर मेरे डूबने के चांसेस ज्यादा बन जाते हैं। तो इसलिए अपने प्रॉफिट को वो हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट नहीं मानता, कुछ हिस्सा प्रॉफिट का ये मान लेता है कि ये डूब जाएगा और कुछ हिस्सा ये मानता है ये मिल जाएगा। यानी same as a provision for bad debts बना लेना। समझ रहे हो ना, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स में क्या होता है, यही तो लॉजिक है कि जितना उधार माल बेचा है वो सारा का सारा पैसा मुझे नहीं मिलेगा, इसलिए हम क्या बना लेते हैं सर, प्रोविजन बना लेते हैं। तो कुछ काइंड ऑफ ऐसा ही हो जाता है इनके साथ। तो सबसे पहले ऊपर टॉप पे लिखेंगे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, यहां पर्टिकुलर अमाउंट, और सर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट कोई समय सीमा नहीं है कि एक साल का बनेगा, मे बी पॉसिबल है ये छह महीने का भी बन सकता है और मे बी पॉसिबल है ये दो महीने का भी बन सकता है, कोई टेन्योर मेंशन नहीं होता। सबसे पहले टू साइड में लिख लेंगे मटेरियल, मटेरियल के बाद आ जाएगा लेबर, लेबर मतलब वेजेस भी होता है, अगर कोई आउटस्टैंडिंग है तो आउटस्टैंडिंग लेबर आ जाएगा, जैसे आप पी एंड एल में करते थे और प्रीपेड होता तो माइनस, तो बाकी लेबर को प्रीपेड तो बड़ा ही कम रहता है, जेन्युइन बताऊं कोई ठेकेदार पैसे दे के नहीं रखता एडवांस में लेबर को नॉर्मली। टू में आ जाएगा आपका और अदर एक्सपेंस या ओवरहेड, टू में आ जाएगा और भी कोई अदर एक्सपेंस हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो सकता है, पावर हो सकता है, यानी जितने भी साइट पे खर्चे होते हैं, साइट एक्सपेंस हो सकता है हमारा, तो जो जो खर्चे हो सकते हैं ठेकेदार के, यानी चाय रिफ्रेशमेंट वगैरह हो सकता है, तो जिसको मैं सन्ड्री एक्सपेंस डाल देता हूं।
उसके बाद ठेकेदार अपना मशीन भी लेके आता है, क्योंकि जब कॉन्ट्रैक्ट होता है तो थोड़ी मालिक को बोलेगा भाई अब जाओ जल्दी से लेंटर डालने वाली मशीन लेके आओ मन से, तो वो कहाँ से लाएगा, मालिक का थोड़ी काम है ये। तो ये कौन लेके आएगा, ठेकेदार लेके आएगा। तो ठेकेदार जब एक जगह यूज करेगा तो उस पर डेप्रीशिएशन भी लगेगा, तो क्लेम करेगा। तो उसका डेप्रीशिएशन दिखाने का तरीका क्या होता है, देखो दो तरीके हैं। अब मैं जैसे मान लो एक मैं मशीनरी एक लाख लिख दूं और इधर नब्बे हजार लिख दूं, तो ऑटोमेटिक देखोगे इधर दस हजार रुपए आ गया आपका, ज्यादा हो गया ना इधर दस हजार, तो डेप्रीशिएशन है वो दस हजार। या तो मैं ऐसे दिखा दूं इधर मशीनरी की कीमत और आफ्टर डेप्रीशिएशन इधर वैल्यू, तो ऑटोमेटिक डेप्रीशिएशन आ गया। या फिर मैं सिर्फ इधर डेप्रीशिएशन ही दिखा दूं दस हजार और इन चीजों को ना दिखाऊं। तो जो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के अंदर है वो बोलते हैं कि भैया हम ना वो मेथड जो अकाउंटिंग वाला है वैसा नहीं करेंगे, हम थोड़े अलग बंदे हैं, तो हम यहाँ लिखेंगे मशीनरी की वैल्यू जितने का भी मशीनरी है, और उसका डेप्रीशिएशन लगाने के बाद बाय बैलेंस या फिर बाय क्लोजिंग बैलेंस लिख देंगे, और इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं क्लोजिंग बैलेंस को, क्लोजिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस को ऊपर ले गए और ऊपर ले जाने के बाद यहां लिखेंगे मशीनरी, और ये मशीनरी कैसे होगा, आफ्टर डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन को माइनस करने के बाद। इसके बाद होगा क्या सर, जैसे ही मशीनरी लिखा हमने, मशीनरी लिखने के बाद फिर एक और काम आ जाएगा। क्या काम आएगा सर, हो सकता है हमारा कुछ मटेरियल बच गया, सारा का सारा मटेरियल थोड़ी ना लग जाएगा, हो सकता है हमारा क्या बच गया, मटेरियल बच गया, तो मटेरियल का क्लोजिंग स्टॉक इधर आ जाएगा, क्लोजिंग स्टॉक। क्या मैंने सारे खर्चे लिख दिए? आप समझदार हो, यहाँ सारे खर्चे ही आने और कुछ नहीं आने। इसके अलावा मैं अभी यहाँ एक एक चीज नहीं लिख सकता कि आप सैलरी भी लिखो, आप इलेक्ट्रिसिटी बिल भी लिखो, यानी जो आपका खर्चा दे रखा हो क्वेश्चन में सारे खर्चे आ जाएंगे। यहाँ पे मेन मेन मैंने खर्चे लिख दिए और जनरली यही होता है ठेकेदार का मेन खर्चा। इसके बाद देखा जाए तो सेल नहीं लिखा आपने, पी एंड एल बना लिया और आपने क्या नहीं लिखा, सेल। और याद होगा पहले भी क्लोजिंग स्टॉक आप बाय में ही लिखते थे ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर, तो अब बस सेल नहीं लिखा, सेल का नाम थोड़ा सा बदल दिया गया। सेल्स का नाम होता है, क्योंकि काम हमारा कभी खत्म नहीं होता, जनरली काम खत्म कब होता है, बिल्कुल फाइनल है। जैसे चार फ्लोर का ठेका दिया, एक ही फ्लोर बना तो काम तो चल ही रहा है ना, तो इसको हम लिखते हैं वर्क इन प्रोग्रेस।
वर्क इन प्रोग्रेस, इसके अंदर दो चीजें होंगे, वर्क सर्टिफाइड। वर्क सर्टिफाइड क्या होगा सर? वर्क सर्टिफाइड बताओ, बताइए वर्क सर्टिफाइड क्या है, कितने परसेंट काम। जैसे मान लो आ, मैंने एक एग्जांपल ही ले लेता हूं, ये मैंने एक बिल्डिंग बनाया, अब यहां पे एक है मालिक और एक है आर्किटेक्चर, ये है ऑनर यानी कॉन्ट्रैक्टी, और ये है आर्किटेक्चर, ठीक है, और एक हो गया ठेकेदार यानी कॉन्ट्रैक्टर। अब इसमें से ना ये बंदा बहुत बिजी रहता है वैसे, क्योंकि इसका सर्विस देने का काम है। मालिक ने इसको बोला भाई आके देख ले एक बार कितना काम हो गया है मेरे बिल्डिंग का, एक बार देख ले। तो आर्किटेक्चर बोल रहा आता हूँ सर, आता हूँ सर, टाइम निकाल रहा हूँ, अभी एक और साइट पे जाना है, ये जाना है, वो जाना है। तो ऐसे करते करते मान लो ये आ गया काम देखने के लिए, सपोज करो एक फरवरी को। कब आ गया? यानी सर ये एक फरवरी को आर्किटेक्चर जो है ये आ गया हमारे साइट को देखने के लिए। कब आ गया सर? एक फरवरी को ये देखने आ गया। और एक फरवरी को इसने बोला भाई साहब काम तो कराए ठेकेदार ने, अभी सिर्फ और सिर्फ 25% काम कंप्लीट हुआ है। तो वर्क सर्टिफाइड में जो आ जाएगा वो कितने परसेंट आ जाएगा? किसका 25%? टोटल कॉन्ट्रैक्ट का, क्योंकि जितने का ठेका दिया उसी का तो परसेंटेज बताऊंगा। अगर 10 लाख का ठेका दिया है तो 2.5 लाख और 20 लाख का ठेका दिया है तो 5 लाख। अब ये चला जाएगा यहां से उठ के, अब ये जो है ये यहां से चला जाएगा, ये कहां चला जाएगा सर? कहीं और साइड पे चला जाएगा अपना, दूसरे साइड पे। लेकिन क्या एक फरवरी के बाद ठेकेदार भी बोलेगा मैं काम नहीं करूंगा क्योंकि अब तो सर्टिफाइड हो गया, क्योंकि ठेकेदार इसके बाद काम करेगा ही नहीं करेगा, एक महीने करेगा ही नहीं करेगा, बताओ करेगा, वो तो काम तो कंटिन्यू रहेगा। तो ये वो समय होगा जिसके अंदर ठेकेदार काम करेगा, ये वो समय जो 31 मार्च तक होगा जिसमें ठेकेदार काम करता रहेगा करता रहेगा। मालिक को बोलेगा भाई साहब आप बुला लो आर्किटेक्चर को और दिखवा लो और भी काम हो गए हैं, मेरी पूरी पेमेंट करो, मंथ एंड हो रहा है। अब आर्किटेक्चर बोलेगा भाई साहब अब तो मैं अगले साल आऊंगा, अब तो आऊंगा नहीं। तो मालिक बोलेगा यार ठेकेदार तू बता दे कितना काम हुआ, अपने अंदाजे से बता दे, मोटा मोटा तो काम देख ही लिया उसने, तू बता दे। तो ये बोल देगा भाई साहब और 20 परसेंट, दस, पांच परसेंट और काम हो गया सपोज करो। तो ये लिखेगा जो वर्क यहां पे आएगा वो अनसर्टिफाइड।
मतलब अभी आर्किटेक्चर ने नहीं करा, जो कि आ गया कितने परसेंट? पाँच परसेंट, समझ रहे हो? यानी एक ठेकेदार का, एक कॉन्ट्रैक्टर का सेल अमाउंट क्या होगा? जितना आर्किटेक्चर सर्टिफाइड कर दे और जितना पार्ट सर्टिफाइड ना करे, मतलब वो आया ही नहीं देखने के लिए, इतना बिजी था, तो उसे क्या नाम दे दिया? वर्क अनसर्टिफाइड या वर्क नॉट सर्टिफाइड नाम दे दोगे टोटल अमाउंट का। वो क्या हो गया इसका एक तरीके से सेल। तो लो भाई सेल वैल्यू भी दिखा दिया हमने। जब हमने सेल वैल्यू दिखा दिया तो इस सिचुएशन में देखा जाए, सेल वैल्यू दिखा दिया तो इस सिचुएशन में देखा जाए तो ये क्या निकल के आएगा यहाँ पे, इस साइड निकल के क्या आएगा? सरप्लस। समझ में आ रही है? और अगर इधर निकल गया तो क्या निकलता है बताओ, कमेंट में बताओ फटाफट। अगर हमारा बाय साइड में निकला तो क्या निकलेगा? सर जो कॉन्ट्रैक्टर देखने आएगा कंफर्म कर देता है, है? कॉन्ट्रैक्टी देखने वर्क इन प्रोग्रेस में क्या होगा? भाई साहब वर्क इन प्रोग्रेस का मतलब ही है कि ये इसी के अंडर है। अरे बच्चे कंफ्यूज हो गए, चलो मैं इसको दोबारा लिखता हूँ। वर्क इन प्रोग्रेस हेडिंग है क्योंकि काम तो कंप्लीट ही नहीं हुआ ना। यहाँ पे आएगा वर्क सर्टिफाइड, इसी के अंदर है, पूरा वर्ड नहीं लिख रहा क्योंकि कम जगह बच रही है हमारे पास। और क्या हो गया? वर्क अनसर्टिफाइड, अनसर्टिफाइड, पूरा वर्ड नहीं लिख रहा, वर्ड लिख रहा हूं। तो जब आप नोटिंग करेंगे ना तो इस बात का प्लीज ध्यान दीजिएगा कि पीडीएफ में से जो ऐसा ही कई बच्चे तो सेम उतार देते हैं ऐसे करके ही, बाद में खुद बोलते हैं जो लिखवाया था लिख लिया। आप वीडियो देखने के बाद नोटिंग करिएगा। मैंने दो वर्ड लिखा है, एक लिखा है वर्क सर्टिफाइड, सर्टिफाइड और एक लिखा है वर्क अनसर्टिफाइड, यू है ये अनसर्टिफाइड। इसको आज के बाद शॉर्ट फॉर्म में मैं डब्ल्यू सी बुलाऊंगा और इसको डब्ल्यू एन सी बुलाऊंगा, ठीक है ना। शॉर्ट फॉर्म लिख लूंगा क्योंकि जगह मिलेगी नहीं तो मैं ये वर्ड यूज कर लूंगा। इन दोनों का टोटल ये है। तो सर वर्क इन प्रोग्रेस में क्या लिखोगे भाई, इसी की तो हेडिंग है ये, वो उसी के अंडर है कि वर्क काम चल रहा है और काम चलते चलते में कुछ पार्ट तो कंफर्म सर्टिफाइड हो चुका है, कुछ पार्ट अभी सर्टिफाइड नहीं हुआ है। बिल्कुल सही बच्चों ने बताया, बाय साइड में निकलेगा तो क्या निकलेगा, डेफिसिट या लॉस कह लो, मैं सिंपल लैंग्वेज में लॉस कह दूं। अब लॉस हुआ तो ठेकेदार को कोई डर ही नहीं यार, लॉस हो गया तो अब क्या करें। लेकिन जब प्रॉफिट होगा तो ठेकेदार को थोड़ा सा कंजर्वेटिव होना पड़ेगा कि सारे पैसे देगा ही नहीं देगा। यानी अगर मैं मान के चलूं कि यहाँ पे 25 और 5 30 परसेंट हो गए, 3 लाख 10 लाख के कॉन्ट्रैक्ट में मोटा मोटी क्या पता मालिक 3 लाख के ना दे, क्योंकि मालिक भी चला के अच्छा कर दिया, और 2.5 लाख पकड़ देता हूँ, बाद में दूंगा पचास हजार रुपए, चिंता इससे तो काम कर, मैं दे रहा हूँ दे रहा हूँ। तो ऐसे सिचुएशन में डब्ल्यू आई पी सेल माना जाएगा। बिल्कुल ऐसे सिचुएशन के अंदर, ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि हम अपने प्रॉफिट को एक पार्ट में बांटेंगे, कुछ प्रॉफिट को अपना प्रॉफिट मान लेंगे और कुछ प्रॉफिट को अपना प्रॉफिट नहीं मानेंगे। इसके लिए हमें एक certain percentage, certain criteria follow करना पड़ता है हमेशा से। तो सर क्या सर्टेन परसेंटेज और क्या क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ेगा, उसके लिए आपको सर्टेन परसेंटेज और सर्टेन क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ेगा। क्या सर? हमारा वर्क कितना डन हुआ है उसके हिसाब से हम अपने प्रॉफिट को मानेंगे। क्या वर्क डन। अब यहाँ पे मे भी पॉसिबल है कि जो आपका काम कंप्लीट हो, नंबर वन, आपका काम कंप्लीट हो लेस देन 25%, परसेंट भी लगा दें, लेस देन 25% से कम, ये कम है, लेस देन का सिंबल है, ठीक है, चलेगा या वैसे लिख दें, नहीं तो कुछ बच्चे मैथमेटिक्स में थोड़ा सा फिर बोलेंगे लेस देन 25%। तो आपको कितना हिस्सा प्रॉफिट मानना है, कितना हिस्सा प्रॉफिट मानना है, तो रूल कहता है कि भैया, और इसी रूल के हिसाब से आपको चलना भी पड़ेगा, आपको जो प्रॉफिट मानना होगा बहुत सिंपल, आपको प्रॉफिट मानना पड़ेगा और कितना मानना पड़ेगा वो बताएँगे। आपको प्रॉफिट मानना पड़ेगा जीरो, यानी आप प्रॉफिट मान ही नहीं सकते क्योंकि अभी 25% काम हुआ है, तो ठेकेदार आपको कभी भी मालिक निकाल सकता है आपको काम पे से, जीरो। नंबर दो, अब हो सकता है आपका 25% से सिंबल लगा दूँ ग्रेटर देन या equal to but less than 50%। मैंने एक स्लैब रेट हो गया, स्लैब रेट अभी आगे समझोगे क्या होता है स्लैब रेट, यानी अगर आपने 25% ठेकेदारी काम कंप्लीट कराया तो प्रॉफिट कितना मानोगे, जीरो। सर प्रॉफिट जीरो मानेंगे, जो सरप्लस आया उसका क्या करेंगे, जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन हम करेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा कैसे मैं जीरो की बात कर रहा हूं। लेकिन अगर 25 से 50 के बीच का रहा तो बोला गया भैया 1/3 मानना है आपको सरप्लस का, इनटू में करना है आपको work certified divided by cash receive, sorry यहां पे आएगा कैश रिसीव, सीआर कर दिया कैश रिसीव वर्क सर्टिफाइड। ये एक फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले को बड़े डिटेल में समझेंगे ऐसा क्यों करा गया। वैसे तो वन बाई थ्री होता है क्योंकि हम यहाँ पे कैश बेसिस पे मानते हैं इसलिए, ठीक है सर। अगर सर और भी कुछ हो सकता है क्या? बिल्कुल तीसरा हो सकता है कि आपका 50% इक्वल या उससे ज्यादा बट लेस देन आपका मान लो 90 परसेंट, यानी अप्रॉक्स नियर कंप्लीशन हो गया, कंप्लीट होने वाला है। तो बोला गया अब मान लो आप two by three into surplus into cash receive divided by work, ये चला जाएगा प्रॉफिट। इतना हिस्सा हम क्या मानेंगे सर, प्रॉफिट, और जो बाकी का हिस्सा बच जाएगा उसे मान लेंगे रिजर्व। उसे क्या मान लेंगे, रिजर्व, यानी वो हमारा मिल भी सकता नहीं, जब मिलेगा तब दोबारा प्रॉफिट कंसीडर कर लेंगे हम उसको। सर अगर 90 परसेंट से ऊपर भी तो हो सकता है, अब अब 90 परसेंट जितना भी हुआ, अप्रॉक्स 90 से ऊपर जितना भी होगा, तो भैया हमें कोई परसेंटेज नहीं, सरप्लस इनटू में cash receive divided by work certified, ये मान के चलना होगा हमें। कैश रिसीव इनटू में वर्क सर्टिफाइड, सरप्लस जो भी होगा, कैश रिसीव वर्क सर्टिफाइड। इसका एक और मैं जब आगे लेके चलूंगा इसको तो मैं थोड़ा सा और डिटेल में लेके जाऊंगा। कॉन्ट्रैक्ट प्राइस आ जाता है बेसिकली, मैं इसे वर्क सर्टिफाइड की जगह पे मैं कर देता हूँ कॉन्ट्रैक्ट प्राइस, सीपी कर देता हूँ, ठीक है ना सर। सीपी कॉन्ट्रैक्ट प्राइस क्या होता है, जैसे जैसे प्रैक्टिकल में इंप्लीमेशन होगा तो आपको एकदम फॉर्मूला क्लियर हो जाएगा। अभी फॉर्मूला नहीं समझ आएगा क्योंकि थोड़ी बहुत आपको लगेगा कि कैसे अप्लाई होगा। तो बस अभी तो आपको सिर्फ दिमाग में क्या लेके चलना है सर, अभी <coughs> सिंपल सा पॉइंट दिमाग में लेके चलना है कि सर अगर हमारा प्रॉफिट होगा तो सारे प्रॉफिट को हम प्रॉफिट में नहीं भेजेंगे, कुछ हिस्सा प्रॉफिट में रखेंगे और कुछ हिस्सा हम कहाँ भेज देंगे, रिजर्व में। तो सर कैसे करोगे ये, ये देखो, इसके बाद आपकी कहानी अभी खत्म नहीं हुई, इसके बाद कहानी और ये लंबी जाएगी। अभी ये ये आगे गया, ये जो सरप्लस है बाय साइड में लिखेंगे बाय सरप्लस, टू साइड में आ जाएगा कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस, जो कि किससे आएगा, फॉर्मूले से। सर ये फॉर्मूला कैसे बना भैया, ये ए एस सेवन में जैसे बोला हुआ था उसी के अकॉर्डिंग एक सिस्टमेटिक तरीके से चला आ रहा है, इसमें ऐसा नहीं है कि कोई लॉजिक हो कि ये चीजें बनाए, ठीक है। इसके बाद जो बच गया उसे डाल देंगे work in progress reserve. Suppose करो आपका सौ का था, सौ का क्या था प्रॉफिट, फॉर्मूला लगाया कितना आया अस्सी, तो अस्सी कहाँ आ जाएगा आपका कॉस्टिंग पी एंड एल में, अस्सी कॉस्टिंग पी एंड एल में आ गया तो बाकी कहाँ पहुंच जाएगा सर, रिजर्व में। समझ आ रही है बात आपको? तो यानी आपको फॉर्मूले की बहुत जरूरत पड़ेगी। लेकिन अगर मान लो 25 परसेंट से कम ही काम हुआ तो प्रॉफिट मानोगे आप? कुछ भी नहीं मानोगे, सब कहां पहुंच जाएगा रिजर्व में, सब कहां पहुंच जाएगा रिजर्व में। लेकिन लॉस हुआ तब क्या फॉर्मूला लगाओगे? नहीं लगाना। सिर्फ ये फॉर्मूला कब काम करेगा, प्रॉफिट के केस में, लॉस में कुछ भी नहीं काम करेगा। सर वीडियो रुक रुक के चल रही है सर, डब्ल्यू आई पी। और भी बता दीजिए किसी को कोई प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पे तो।
बताइए किसी को कोई प्रॉब्लम आ रही है तो। बच्चे कह रहे हैं सर वीडियो रुक रुक के चल रही है, एक बार एप्लीकेशन क्लोज करके ओपन कर लो, ठीक हो जाएगा। यहाँ तक किसी को दिक्कत? सर क्लियर है, सुप्रिया का कहना है। यहाँ तक बातें समझ में आई, एक बार फिर से चलो देखते हैं सर क्या क्या समझ लिया, क्या क्या समझा दिया। सर बहुत सिंपल सा चैप्टर चल रहा है, that is contract account. Contract account हमारा ना एक यूनिट है, यूनिट नंबर हमारा आई थिंक थ्री है, थ्री नहीं थ्री या फोर, फोर होगा, यूनिट नंबर फोर का पार्ट है, जिसके अंदर बहुत सारे चैप्टर्स आ जाते हैं, जिसमें एक कॉन्ट्रैक्ट है, एक प्रोसेस है, ठीक है। तो हम एक उसमें से एक चैप्टर कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट, हालांकि इसका पूरा नाम है contract job batch costing accounting, जिसमें से कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट मेन एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है। ये कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट क्या होता है सर? कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट का मतलब होता है जब कभी भी एक ठेकेदार को कोई कंस्ट्रक्शन का काम दिया जाता है तो उसे कॉन्ट्रैक्टर बोला जाता है, और जो काम दे रहा है वो कौन होगा? कॉन्ट्रैक्टी होगा। इनके बीच में जो भी कॉन्ट्रैक्ट होता है, जो ठेकेदार इसकी अकाउंटिंग करता है उसे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बोला जाता है। यहाँ पे कुछ बेसिक टर्म्स होते हैं, जैसे कि वर्क सर्टिफाइड, उसे हम सेल्स की तरीके से मानते हैं। वर्क अनसर्टिफाइड वो भी सेल है, लेकिन आर्किटेक्चर ने अभी सर्टिफाइड नहीं किया हुआ। इसके बाद देखा जाए तो हम इसके अंदर अकाउंट में इस साइड में सारे के सारे खर्चे को दिखाते हैं, इस साइड में सारे इनकम और क्लोजिंग को दिखाते हैं। एसेट्स की वैल्यू डेप्रिसिएशन लगाने के बाद दिखाया जाता है। जो भी प्रॉफिट आता है तो सारा प्रॉफिट ठेकेदार अपना प्रॉफिट नहीं मान लेता, उसमें से कुछ हिस्सा वो क्या करता है अपने रिजर्व में और कुछ हिस्सा अपने प्रॉफिट मान लेता है, जो इन तीन फॉर्मूले के हिसाब से होता है। और ये वर्क डन कितने परसेंट हुआ उसके हिसाब से डिटरमाइन हुआ। अगर वर्क छब्बीस परसेंट हुआ तो हम इस कैटेगरी में फॉल करेंगे, वर्क छप्पन परसेंट हुआ तो हम इस कैटेगरी में फॉल करेंगे, वर्क अगर मान लो पचानवे परसेंट हुआ तो हम इस कैटेगरी में फॉल करेंगे। इसी के अकॉर्डिंग हमारा सारा का सारा चलेगा। तो यहां तक हर बच्चे को क्लियर है या नहीं है? यहां तक क्लियर है सभी को?